हेलो दोस्तो स्मागत है आपका अपने युट्ब चैनेल मिश्टर इन्वेस्टर में आज हम हम लोग वारान बफेट के 7 इन्वेस्टिंग रूल्स के बारे में समझने वाले है वारान बफेट जब 10 साल के थे तब वह मां के घोडों के रेच में जाया करते थे जिसका नाम था अकसारबन और जब वहां की रेस खतम हो जाये तब वहां पर वारन बफेट जाते थे और फेकी हुई टिकिट्स को उठा लेते थे क्योंकि उनको पता था कि कोई ना कोई एसा आदमी जरूर होगा जिसमें विनिंग टिकिट ही फेक दी होगी इसलिए वह सभी टिकिट्स को कलेक्ट करते और उसमें विनिंग टिकिट को ढूंडते और हर बार उनको कई सारी विनिंग टिकिट्स मिल जाती थी लेकिन उनको पता था कि 10 साल के बच्चे को कोई भी विनिंग टिकिट के पेसे नहीं देगा और इसलिए वो अपनी पूरी टिकेट्स को आंटी को देते और कैश काउंटर से कैश करवा लेते थे ये patience and reading के habit वारन बफेट में हमेशा रही जब वारन बफेट 20 जेयर के थे तब उन्होंने बफेट पाटनर्शिप से अपनी investing करियर की शुरुआत की जिनको पता नहीं है कि Moody's Manual क्या होता है तो देखिए आज कल हमको बहुत सारी website से app मिल जाती है जिनमें हमको company की detail information देखने को मिलती है लेकिन पहले के time पर जब technology ज़्यादा advance नहीं थी तब हमको Moody's Manual की एक book मिलती थी और उस book में छोटे छोटे अक्षरों में company की basic fundamental लिखी हुई रहती थी उस book की writing इतनी छोटी words में की थी कि उसके एक page में ही पाच्छे companies की basic fundamental लिखी हुई रहती थी और उसको Warren Buffett हमेशा पढ़ते रहते थे और Warren Buffett अभी भी कहते हैं कि सबसे बड़ी compounding होती है knowledge की तो Warren Buffett का पहला rule यही था कि learn a lot, read a lot investing का second rule आता है know what you want Peter Lynch बताते हैं कि 7 class की बच्चों ने 14 companies का portfolio तयार किया था जिसमें उनको 2 साल में 70% का return देखने को मिला था और जबकि अमेरिका के index का return था 26% का यानि कि इन बच्चों ने जो companies को select किया उन्होंने अमेरिका के index को भी beat कर दिया तो अभी सवाल आता है कि उन बच्चों को क्या सिखाया गया था तो देखें उनको ये बताया गया था कि आपको कभी भी ऐसी company में investment नहीं करनी है जिसको कि आप एक रियान में लेकर समझा ना सको इसलिए बच्चे जब किसी company को select करते तब उनसे पूछा जाता था कि ये company कौन से product बनाती है और कौन सी service provide करती है अगर वो इसका answer नहीं देंगे तो invest नहीं कर सकते है next point इनको समझाया गया था कि अगर आपको long term के लिए investment करना है तो आपको small companies में करना चाहिए तो देखिए अभी reliance की market cap है 16.6 lakh की अगर हम अभी इसमें investment करते है तो हमारे पेसे 10 गुना तबी होंगे जब इसकी market cap 10 गुना होगी लेकिन दोस्तो मेरे कहने का मतलब ये भी नहीं है कि आपको penny stock में investment करनी है इसलिए आपको stock को नहीं बल्कि उसके पीछे की company को देखना होगा कि उसकी company कैसी है और क्या product बनाती है और अगर आपको ये समझना है कि हम best company कैसे पता कर सकते है तो आप इस वीडियो को देख सकते है मैं इसकी link description और pin comment में दे दूंगा आप वहाँ से जाकर इसे देख सकते है होर्त rule हमें कहता है कि हमको ज़्यादा stock को hold नहीं करना है देखिए एक human mind 8 से 15 companies को ही analyze कर सकता है इसलिए आपको अपनी पूरी life में 10 से जादा company में investment नहीं करनी है लेकिन वो 10 की 10 companies ऐसी होनी चाहिए कि आपको लगे कि मैं उस company के CEO से मिल चुका हूँ और मैंने 100 pages का agreement sign करके उसमें investment की है यानि कि आपको उस company पर थोड़ा भी doubt नहीं होना चाहिए और Warren Buffett भी यही कहते हैं कि अगर एक average person को 3 business भी मिल जाए investment करने के लिए तो वो भी बहुत है next rule कहता है कि if you like a product chances are you love the stock यानि कि अगर आपको किसी company का product अच्छा लगता है तो आपको उस company में investment करना चाहिए Peter Lynch अपनी book में बताते हैं कि उनकी लड़किया the body shop company के products को use करती थी और जब उन्हें पता चला कि इसके product बहुत अच्छ है तभी उन्होंने उसकी annual report को चक किया और अपनी team को investment करने के लिए suggest किया और बाद में उनको उस company से multi times return भी मिले इसलिए आप जिस भी company में investment करते हो सबसे पहले आपको उसके product को use करके देखना है next rule is key trying to time the market Peter Lynch केते हैं कि expert को कोई भी पता नहीं होता है कि market upside जाएगी या फिर downside लेकिन उनका काम ही होता है market को time करना इसलिए उनको time करना ही पड़ता है यानि कि उनको एसा दिखाना पड़ता है कि मुझे सब कुछ पता है market upside जाएगी या फिर downside जबकि उनको इसके बारे में कोई भी idea नहीं होती है लेकिन जो best investors होते हैं वो देखते हैं कि कौन सी company best products बना रही है और public को कौन से products की जरूरत है और इसी के हिसाब से वो best company में investment करते है जिसके कारण long time में company के साथ stock price भी grow करती है और उनको अच्छा खासा profit देखने को मिलता है इसलिए आपको AC company को ढूनना है जो की best product बनाती है ना कि आपको market को time करना है next rule is free cash flow is the king of company अगर company का profit बढ़ता जा रहा है और उसका free cash flow same है तो उस company में कुछ ना कुछ problem हो सकती है तो अगर आपको cash flow के उपर एक detail में video चाहिए तो comment कीजिए मैं उस पर एक detail में video बनाऊंगा और अगर rule समझ में आए तो video को like और channel को subscribe कर सकते है thank you